जी पार्ट टू स्टार्ट कर दिया हमने। माशाल्लाह से जी सिर्फ पंद्रह नंबर का ये सवाल आया था। और प्रिपेयर आ नोट। अच्छा अब ये ना कहना पुरानी बात है, कोई पुरानी बात नहीं, अभी नई बात भी देखते हैं। खैर हम मिक्स करके चल रहे हैं, हम जनरल एंट्रीज भी कर रहे हैं, हम नोट भी बना रहे हैं, और हमने डिस्कशन वाले सवाल कल भी किए थे, इंशाल्लाह मैं कोई एक आधा आज भी देखता हूँ। बेसिकली ये तीनों तरह से सवाल टेस्ट कर रहा है, वो आपने खुद देख लिया, ठीक है। और डिस्कशन भी ज़रूरी है और नोट भी बनवा रहा है, ठीक है। चलें तो कभी नोट बना लेते हैं, कभी डिस्कशन। आज फिर नोट बनाते हैं। ओए होए होए ओए होए होए, चलें जी। Zinc Limited is a broadcasting company, is uses revaluation. आपने नहीं कार्ड नहीं देना आपने, ठीक है। अ, मैं सिर्फ उधार कर रहा हूँ इसको। रीवैल्यूएशन मॉडल की ना डिस्कशन मैंने अभी नहीं की ना आपके साथ, ठीक है। तो इंशाल्लाह इसको उधार रखते हैं, होपफुली <clears throat> मंडे को ये डिस्कशन हो जाएगी। आज वाले सवाल में चूँकि इसका कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, इसलिए मैं इसको इग्नोर करके चल सकता हूँ, क्योंकि इस वक्त ऑलरेडी काफ़ी सारे महाज खोल लिए हुए हैं हमने, ठीक है ना। मैंने आपको थोड़ी देर पहले वो पार्टली डेवलप्ड वाली बताई थी, वो भी यहाँ पे कॉन्सेप्ट आ रहा है। वेबसाइट कॉस्ट अभी अभी पड़ी है, वो सारा इस सवाल के अंदर आ रहा है। पहले वाला पढ़ा हुआ कुछ ना कुछ आ रहा है, तो इंशाल्लाह इसको भी देख लेंगे, ठीक है। और एक और लाइन भी फ़िलहाल मैं नहीं पढ़ाऊँगा आपको आज। आपने काटना कुछ नहीं है भाई, सारे सवाल का हिस्सा है, ठीक है ना। जो डिस्कशन करनी बाकी है बस, ठीक है। बस मैंने फ़िलहाल छुपा दिया कि आपके सामने सवाल में आए ही ना, ताकि आपके जहनों में ऐसा कोई सवाल जाए ना और ये सवाल पूरा कर लें। इन दोनों के अलावा सवाल बिल्कुल पूरा हो जाना, सही हो जाना, ठीक है। अच्छा जी, Zinc is a broadcasting company intangible. अच्छा फॉलोइंग मैंने ज़्यादा ही उड़ा दिया कुछ लगता है ना। यूजेस, अच्छा नहीं सही है। अच्छा, following information pertains to Zinc's intangible assets, सही है यार, ये सारा ही उड़ा दो, ठीक है जी। अब ऑन यकम जनवरी अठारह, ईयर एंड क्या है, इकतीस दिसंबर अठारह। पहले डिस्कशन कर लें या पहले नोट का फॉर्मेट बना लें? नोट का फॉर्मेट बना लेते हैं जी, जैसे आप कहें, कोई मसला ही नहीं है। नाम फरमा दे क्या है इसका, जेड एल ब्रैकेट में लिखा हुआ उसने, हमारे लिए ही लिखा हुआ है, जेड एल लिख लें आप भी। ब्रैकेट में जेड एल लिखने का मतलब यही है कि पर्चे में टाइम बचा लो, ओके जी। नोट्स टू the, भाई पर्चे में यूँ टेढ़ा करके लिखना कोई ज़रूरी नहीं है, मेरे पास जगह ज़रा तंग होती है यहाँ पे, इसलिए मैं ऐसे कर देता हूँ, ठीक है। तो notes to the financial statements for the year ended इकतीस दिसंबर अठारह।
आ, कभी नंबर वन नहीं लिखा हमने, आज नंबर वन लिख लेते हैं। नोट किसका बनाने चाह रहे हैं हम? इनटेंजिबल्स का। ऐसे ज़रा थोड़ा गो थ्रू करवा दूं। मैं आपको बताना ये चाह रहा हूँ बेसिकली कि आपके सवाल के अंदर कोई डिस्पोजल नहीं है, इस सवाल में कोई रिवैल्यूएशन नहीं है, मैंने रिवैल्यूएशन को वैसे ही गायब कर दिया, ठीक है ना। तो opening, addition, closing, opening, amortisation, closing, बस ये करेंगे, ठीक है। हाँ, अमोर्टाइजेशन के साथ साथ इम्पेयरमेंट भी आ रही है, तो वो एक ऑप्शन होता है, आपको अलग से सेक्शन बनाएं या अमोर्टाइजेशन के साथ स्लैश डाल लें, तो वो मैं आपको सिखा दूंगा बाद में ही, लेकिन फ़िलहाल चलें काफ़ी है बस इतनी सी बात, फिर अब पढ़ते साथ साथ ही हैं। तो मैं जो फॉर्मेट बना रहा हूँ आप मेरे साथ ही वो बना लें, ठीक है। सबसे पहले क्या आएगा जी? ग्रॉस कैरिंग अमाउंट। कोई तेज़ी नहीं करनी ज़रा एक मिनट के लिए प्लीज़, नई चीज़ एक छोटी सी है यहाँ पे, वो देख लें फिर नोट कीजिएगा। ग्रॉस कैरिंग अमाउंट मैंने कहा ना नोट करें, एक मिनट रुक जाएं। ओपनिंग बैलेंस, उसके बाद एडिशंस होते हैं। I S thirty eight यहाँ पे कहता है कि मुझे एडिशंस जो है ना वो ज़रा अलग अलग करके दिखाओ, जो एडिशंस आपने इंटरनली जनरेट करके इंटेंजिबल्स में किए हैं और जो एडिशंस आपने परचेज करके किए हैं। तो बस दो लाइनें लिखनी थी, इसलिए मैंने कहा ज़रा होल्ड करें। तो एडिशंस जो हैं वो आज इस तरह से इंटरनली जनरेटेड और दूसरा परचेज। भाई एंड वालों नज़र आ रहा है क्या लिखा हुआ है? एंड वालों डन। आमिर भाई आपको नज़र आ रहा है? रजिस्टर कहाँ है आपका? सीए कर लिया होता आपने तब तक जी। ओपनिंग बैलेंस, एडिशंस, उसके बाद बस क्लोजिंग, और कुछ है नहीं। सवाल पढ़ के जाहिर सी बात है आप लोगों को हमेशा से बताया है कि आपने फॉर्मेट बनाना होता है, कोई नहीं एक आधी लाइन छोड़ के क्लोजिंग लिख लें, दो लाइनें छोड़ के क्लोजिंग लिख लें, फ़र्क क्या पड़ता है, ठीक है, एहतियातन, बहरहाल और है कुछ नहीं। उसके बाद एक्यूमुलेटेड अमोर्टाइजेशन है। वैसे इस सवाल के अंदर ना इम्पेयरमेंट भी है, लेकिन मैं ये कर लूँगा, आपको बता दूंगा दोनों तरह से। वैसे तो एक तरीका ये होता है, एक मिनट के लिए ज़रा रुक जाएं, ओपनिंग बैलेंस, फिर अमोर्टाइजेशन और क्लोजिंग बैलेंस, यहाँ पर अलग से लिखकर अमोर्टाइजेशन को, और नीचे एक और हेडिंग बनाएं एक्यूमुलेटेड इम्पेयरमेंट की, ये बात अहम कर रहा हूँ, एक और हेडिंग बनाएं एक्यूमुलेटेड इम्पेयरमेंट की, और फिर इम्पेयरमेंट का अलग से सेक्शन हो।
और दूसरा ऑप्शन ये है कि इस वक्त को बचाएँ और अमोर्टाइजेशन स्लैश इम्पेयरमेंट कर दें और एक लाइन यहाँ पे अमोर्टाइजेशन के बाद आगे इम्पेयरमेंट की भी ऐड कर दें, तो मैं वो काम कर लूँगा, आज टाइम बचा लेंगे, ठीक है। बाकी इजाज़त है, अगर आप चाहें तो नीचे एक और सेक्शन अलग से भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। ओके चलें। अच्छा जी, अब ये हमारा फॉर्मेट बन गया है। अब देखते हैं कौन कौन सी चीज़ें हैं हमारे सवाल के अंदर। आ, बाकी वही काम करना है आपने, वो बताइए आपको, मैंने इसलिए क्लोज़ नहीं किया था पहले कि हो सकता है आपको उस वक्त समझाता मैं कि जी देखें इम्पेयरमेंट आ गई है, अब क्या करें, तो वो तो और अच्छा हो जाएगा, क्लोज़ कर लेते हैं। मैं कहता हूँ हाँ जी इम्पेयरमेंट आ गई, अब क्या करें, सेक्शन बनाया नहीं है तो कोई नहीं, स्लैश डाल दें और लिख लें, ठीक है। तो बुक वैल्यू आएगी और उसके बाद मुफ्त वाले नंबर, मेजरमेंट बेसिस, फिर डेप्रीसिएशन नहीं आता यहाँ पे, अमोर्टाइजेशन मेथड और लाइफ या रेट, ठीक है, ओके। चलें जी, अब सवाल कर ही लें मेरे ख्याल से, क्योंकि अभी एक दो सवाल और भी मैंने प्लान किए हैं। ऐसे होना है ये सवाल, टेंशन ना लो जी। ज़रा पढ़ें पॉइंट ये वन, एक मिनट आपको देता हूँ मैं, हो सकता है एक मिनट में पढ़ते पढ़ते ही आपसे हो जाए इंशाल्लाह। जी बच्चों पढ़ा। ऑन यकम जनवरी अठारह, हमारा ईयर एंड क्या है जी, इकतीस दिसंबर अठारह, तो हमारे साल के पहले ही दिन कुछ होने जा रहा है जी, अल्लाह खैर करे। ऑन यकम जनवरी अठारह, Z L bought an incomplete research and development project from B Tech at its fair value of नब्बे million. The purchase price was analysed as follows, research तीस, डेवलपमेंट साठ। क्या करें जी, सबसे पहले तो इसको काट दें, ये धोखा है, ये आपको धोखा दिया गया है। अगर आपने आर एन डी परचेज की है तो आपकी बला से वो रिसर्च है या डेवलपमेंट आपके लिए तो सारे का सारा ही इंटेंजिबल है। अभी अभी एग्जांपल करवाई थी क्लास के स्टार्ट में, ठीक है।
Subsequent expenditure incurred on this project are as follows और फिर फर्दर रिसर्च हुई, जाहिर सी बात है एक्सपेंस आउट ही करेंगे आप होपफुली, और डेवलपमेंट हुई, ठीक है। आगे वो कहते हैं recording criteria for capitalization of development was met on यकम मार्च 2018। All costs, all costs are incurred evenly from यकम जनवरी till project completion date that is 31 अगस्त। मारे नहीं गए? क्या कह रहा है, क्या कह रहा है, कहता क्या है ये? What are you, what talk is, क्या बात है भाई साहब? पहली बात तो ये है कि यकम जनवरी हमारा ये 2018, 31 दिसंबर ये रहा। अच्छा, पहली बात तो ये है कि हमने यकम जनवरी को ये बाय कर ली, ठीक है, R and D. Subsequent expenses जो हैं वो इनकर होना शुरू हुए। कहता है recording criteria for capitalization of development was met on यकम मार्च, लेकिन जो सारी कॉस्ट हैं वो जनवरी से 31 अगस्त तक है। बड़ा धोखा दे गया हमें, बहुत धोखा दे गया। देखो यकम मार्च तो यहाँ बन रहा है ना, ये, ये ऐसा ही है, जनवरी और फरवरी छोड़कर ये यकम मार्च है, ठीक है। और प्रोजेक्ट कब ख़त्म हो रहा है जी? 31 अगस्त पे, यानी यहाँ पे करके। अब धोखा पता है उसने क्या दिया है? धोखा ये दे गया आपको कि आपको पुरानी आदत के मुताबिक ये लग रहा है कि 10 शायद सिर्फ इधर इधर रिलेट करता है और 48 जो है वो इधर इधर करता है, लेकिन उसने आगे जाके आपको आपकी तसल्ली कर दी सारी। वो कह रहा है रिकॉर्डिंग क्राइटेरिया यकम मार्च को पूरा हुआ है, लेकिन सारी जो कॉस्ट्स हैं, ऑल कॉस्ट्स, वो इनकर हुई हैं इवनली फ्रॉम यकम जनवरी टिल 31 अगस्त। तो मतलब ये हुआ कि ये 10 मिलियन, अगर मैं इस कलर से करूं, ब्लू से, ग्रीन से करूं, ये ऐसी कहानी है, ये भी पूरे 8 महीनों पे फैला हुआ है। और भाई ज़रा आप ओपनिंग ज़रा हटिएगा। और अगला कौन सा है? 48, ये भी पूरे अरसे के ऊपर फैला हुआ है। ज़रा पढ़ लें इसको ज़रा एक बार तसल्ली से, ये समझ आती है बात? समझ आती है तो बताएं, फिर सवाल में जाके इसको सॉल्व कराते हैं। 90 पूरे का पूरा आ गया बोलो, और 10 तो पूरे का पूरा चला गया, उसकी टेंशन नहीं थी, ठीक है ना। मैं सारी एंट्री नहीं कर रहा आज, मुझे चाहिए क्या, नोट बना रहा हूँ तो एसेट चाहिए ना, तो इस दस से तो मुझे कोई लेना देना नहीं है। हाँ, अड़तालीस के बारे में बताइए, अड़तालीस क्या यकम मार्च से इकतीस अगस्त इन महीनों का है? मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई का, इन छः महीनों का है। अड़तालीस जो है वो यकम जनवरी से इकतीस अगस्त तक के आठ महीनों का खर्चा है और उसमें से हमने छः महीने निकाल के कैपिटलाइज करने हैं, ठीक है। अब हमारे पास प्रोजेक्ट के अंदर कुछ भी नहीं पड़ा था, ठीक है, और 90 मिलियन का प्रोजेक्ट हमने ख़रीदा और बाकी 48 का कुछ परसेंट हमने उसके ऊपर मज़ीद लगा दिया, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ हम प्रोजेक्ट ही लिख देना, प्रोजेक्ट लिख लूँ ना, उसका नाम कुछ था नहीं स्पेसिफिकली, तो बस ठीक है, प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट कंप्लीट भी तो हो गया ना, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, फिर आप कैसे कहें उसको। ओपनिंग कितना था? ज़ीरो। कितना आपने ख़रीदा? अच्छा, परचेज पहले लिखना चाहिए था, खैर चले कोई बात नहीं, अब तो हो गया। परचेज कितना किया जी? नब्बे का। असल में वो तरतीब यही होती है ना, ख़रीदा और फिर, लेकिन चलें बाकियों के लिए दूसरा हो जाएगा। और वर्किंग्स यहाँ कर लेते हैं जी। नंबर वन वर्किंग, नाइन्टी का तो हम ख़रीद के लाए थे और अड़तालीस रुपये हमने खर्च किए। ये अड़तालीस रुपये कितने महीनों का खर्चा था? एट मंथ्स का। हमें इसमें से कितना चाहिए? टोटल क्या बन गया? Thirty thirty six. Working number one का रेफरेंस दे। तेज़ी से सवाल करना सीखे ना अब। एंट्रीज करने बैठ जाऊँ मैं, एंट्रीज करवा दी थी आपको इस कॉन्सेप्ट की, इसीलिए क्लास के स्टार्ट में, ताकि एंट्रीज भी पता हों। लेकिन अब यहाँ पे फिर आज एंट्रीज करने लग जाएं, टाइम ज़ाया होगा ना, ठीक है, सही है। तो ओपनिंग में कुछ नहीं पड़ा था, नब्बे रुपये का हमने ये इंटेंजिबल ख़रीदा, मज़ीद छत्तीस इस पर लगाया, इसमें से चालीस में से चार एक्सपेंस और दस एक्सपेंस। लेकिन हम हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट थोड़ा ही बना रहे हैं कि वो कहीं रिकॉर्ड करें, हम एंट्रीज थोड़ा ही कर रहे हैं कि वो एंट्री भी करें, हम तो इंटेंजिबल का नोट बना रहे हैं, हमें इंटेंजिबल एसेट चाहिए था, वो हमने लिख दिया, ठीक है। पायन कायम हो, कायम भी हो और दायम भी हो, ठीक है जी। अच्छा जी, अब टोटल कॉस्ट कितनी, चलो इसको मोटाइज भी करते ना चले, ये बात पूरी कर दें ताकि ये पॉइंट सारे ही फड़का दें। It is expected that, it is expected that newly developed technology will provide economic benefits to ZL for the next ten years. अब किस दिन ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ था? इकतीस अगस्त। तो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, चार महीने हमने फ़ायदा उठा लिया। कितना फ़ायदा उठा लिया है?
देखें छत्तीस जमा नब्बे, वैसे ना नब्बे जमा छत्तीस, नब्बे जमा छत्तीस, ये टोटल हो गया, ठीक है। कितना बनता है यहाँ पे भी नज़र आ जाएगा आपको वैसे बाई the one twenty six, यहाँ पे भी तो आना ही था, ठीक है। तो वन ट्वेंटी सिक्स को आपने बल्कि यूँ कर लें, ninety plus thirty six is equal to, ये आ गई इंटेंजिबल की कॉस्ट, स्टेप बाय स्टेप चल लेते हैं, ठीक है। इसको आपने डिवाइड किया दस से और चार बटा बारह कर दिया जी, फोर पॉइंट टू बस। ओपनिंग अमोर्टाइजेशन कोई नहीं थी, अमोर्टाइजेशन फोर पॉइंट टू की अभी अभी रिकॉर्ड हुई और क्लोज बैलेंस कितना आ गया जी, फोर पॉइंट टू, ठीक है। थोड़ी सी और जगह बना लें, ओके। और कुछ इस पॉइंट से रिलेटेड नहीं है तो फिर मैं तो कहता हूँ इसको क्लोज भी कर देते हैं, कर दें और नीचे बेसिस वगैरह लिख लेते हैं ताकि पेपर छीनने वाले अगर आज आ भी जाएं तो ये तो हमें नंबर मिल जाए सारे, ठीक है जी। One twenty one point eight आ गया, मेजरमेंट बेसिस, मेथड, लाइफ, ठीक है। डिब्बा लगाना लगा लो, ज़रूरत तो कोई नहीं आप लोगों को लगाने की, मैं तो इसलिए लगा दिया करता हूँ ज़रा आपको दूर से पहचान हो जाए, लाइनें नहीं ना होती यहाँ पे, आपको कोई ज़रूरत नहीं डिब्बे लगाने की पर्चे में, ठीक है। नेक्स्ट, कोई मसला है तो बताएं जी, नहीं है तो फिर अगला पढ़ें। अगला तो आपका फेवरेट है आज, बल्कि हॉट वाला फेवरेट है। चले पढ़ें पढ़ें, आप पढ़ें, पहले आप, पहले आप, पहले आप। जी कुछ पल्ले पड़ा?
हम तो ये ओपन कर रहे हैं ना, पता है आपको साथ साथ। चलो पहले पढ़ लें है क्या मामला। ऑन इकतीस दिसंबर 2018, ये तो साल के आखिरी दिन है, Z L launched its new website for online streaming, online streaming of TV shows, movies and web series. भाई ऑनलाइन स्ट्रीमिंग वाली वेबसाइट्स जो होती हैं आपको पता है वो सब्सक्रिप्शन लेती हैं, ठीक है। एक बात है, अगर कैपिटलाइज हो भी गई ना तो ध्यान से देख लो, अमोर्टाइज नहीं करना इसको, क्योंकि किस दिन लॉन्च हो रही है। हाँ ये मैंने कहा ऐसी ज़रा बाद में भी ये ना ना हो, अगर हो ही जाती है कैपिटलाइज तो ये ना हो आप अमोर्टाइज करने बैठ जाओ। Okay, the website's content is also used for to advertise and promote Z L's products. अच्छा जी, उसके ऊपर तस्वीरें लगी हैं तो प्रमोशन तो हो ही जाती है। अब अगर तो उसने हमसे हमें कोई अलग से कॉस्ट बता दी ना इससे रिलेटेड तो उसको एक्सपेंस करेंगे, और अगर ना बताई तो फिर मजबूरी है, फिर हम खुद से तो नहीं ना अंदाजे लगा सकते, ठीक है। The website was developed internally, अच्छा, and met the criteria for recording as an intangible. उन्होंने कहा टेंशन खत्म हो गई है, रिकॉर्ड करना था इसको as an intangible. Directly attributable cost incurred for website are, अब उसने ये चेक किया कि आप स्टैंडर्ड लेकर गए या नहीं गए। अच्छा लेकर भी गए थे तो आपको पता भी है कि नहीं S I C thirty two भी कोई किसी चिड़िया का नाम है जो कहीं पे है, आपने पढ़ी भी है कि नहीं, बस वही चेक किया, चेक कर लो। अब अब ये क्या, कुछ कॉस्ट इसने दे दी हैं, इनमें से हमने डिसाइड करना है कि कौन सी वाली हमने इंटेंजिबल की कॉस्ट का पार्ट बनानी। इंटेंजिबल क्यों कह रहा हूँ, वेबसाइट कॉस्ट इंटेंजिबल क्यों है, क्योंकि उसने कह दिया है क्राइटेरिया मीट हो रहा है, कैपिटलाइज करनी है हमने, ठीक है, लॉन्च भी हो गई है यानी कंप्लीट भी हो गई है, तो इकतीस अगस्त पे हमने इंटेंजिबल रिकॉर्ड करना है। अब रिकॉर्ड किस पे करना है वो एस एस थर्टी टू ने बताया हुआ था कि कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जिनको एक्सपेंस आउट करना है और कौन सी ऐसी हैं जिनको कैपिटलाइज करना है, ठीक है। तो पढ़ के देखते हैं। अंडरटेकिंग फिजिबिलिटी स्टडीज, मैं तो नहीं दिमाग पे जोर देता ज़्यादा, planning expense, evaluating alternative products, evaluating ये एक्सपेंस, मैं क्यों जहन पे जोर दूं। Acquisition of web server, acquisition of web server, अच्छा ये इधर दोनों में ही नहीं मैं कहता हूँ है, मैं तो ये कहता हूँ कि ये I S sixteen में। भाई वेब सर्वर का वेबसाइट कॉस्ट से क्या ताल्लुक, सही है। Acquisition cost of operating system of web servers, ये एग्जाम्पल भी क्लास के स्टार्ट में कराई थी, अब घर से पढ़ के आया था थोड़ा सा कि यार ये ये होना है आज, ठीक है ना, तो इसलिए थोड़ा सा मैंने बता दिया था आपको स्टार्ट में ही, सही है, हर दफ़ा करवाया जाता है, ऐसी कोई बात नहीं, ठीक है जी। तो भाई साहब वो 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 ऑपरेटिंग सिस्टम जो वेब सर्वर को चलाने के लिए ज़रूरी है। ऑपरेटिंग सिस्टम से कैसे पता लगा? ऑपरेटिंग सिस्टम नाम ही इसी चीज़ का है कि सिस्टम को ऑपरेट करने के लिए ज़रूरी है। यानी अगर ये नहीं होगा तो वेब सर्वर ने कोई नहीं चलना। तो फिर ये कोई अलग से इंटेंजिबल नहीं होता, ये भी साथ ही जाता है। मैं भी ਨਾਲ ही जाना है, वो वाला है ये। ठीक है? ओके, नेक्स्ट बताता हूँ। अच्छा जी, उसके बाद रजिस्ट्रेशन ऑफ डोमेन नेम, लब्बो लब्बो लब्बो, ये रहा, ये तो एप्लीकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में आ गए हैं, कैपिटलाइज होने वाला खर्चा ऐसे ही है। फिर तो इसको मैं यूँ कह सकता हूँ कि इसको छोड़ें, इधर डिस्कस ही नहीं करना, डिस्कशन वाला सवाल नहीं है। नोट उसने कहा है बनाओ ऑन इंटेंजिबल्स, तो वेब सर्वर क्या इंटेंजिबल है, उसका ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर क्या इंटेंजिबल है, तो बस उसको छोड़ो, दफा करो। अच्छा ऊपर वाले भी छोड़ो, अब वो एक्सपेंस हैं और हम इंटेंजिबल का नोट बनाए, हमें तो एसेट चाहिए, तो डिस्कशन की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी इंशाल्लाह, ठीक है। तो पहला कैपिटलाइज हुआ। फिर stress testing to ensure website operates in intended manner, stress testing capitalise. फिर designing the appearance of web pages, designing the appearance of web, मतलब और कैसे कॉपी पेस्ट करे वो, कैसे आप लोगों को आसानियां दे वो, मतलब आप ही ना पास होना चाहें तो अब आई कैप क्या करे, ये आई कैप पास पेपर का सवाल है जी, कोई ज़हन पे जोर ही नहीं देना पड़ रहा। बोले जी कैपिटलाइज होगा। अच्छा, development cost of new content, ये कंटेंट डेवलपमेंट में आ गया है, content development, development cost of new content related to online streaming ग्यारह, कैपिटलाइज, ओ अलग दे दिया, एक्सपेंस आउट। और ये बात भी इसने यहाँ लिखी हुई थी, को घर से पढ़ के गया हो तो। Creating, purchasing, preparing, uploading information record as expense when incurred in accordance with to the extent that content is developed to advertise and promote entities, otherwise record as an expense when incurred unless expenditure can directly be attributable. तो मीट्स वो लंबी कहानी में बात हुई है जो आपको बताई थी सादा सी, ठीक है ना, तो वही अप्लाई कर ली हमने। क्या आपने कंटेंट डेवलपमेंट को कैपिटलाइज करना है, लेकिन अगर कंटेंट डेवलपमेंट में कोई ऐसा खर्चा भी है जो सिर्फ एडवर्टाइजमेंट, यानी फोटोग्राफर को जो पैसे दिए हैं उसको फिर भी आपने वेबसाइट की कॉस्ट में नहीं डालना, उसको एक्सपेंस आउट ही करना है। हालांकि वेबसाइट के कंटेंट डेवलप करते हुए तस्वीरें चाहिए जिनको लगा के आपने वेबसाइट के ऊपर फिर कंटेंट लिखना है, तो तस्वीरों वाले को जो पैसे दिए अगर अलग से बता दिए तो वो फिर भी उसकी कॉस्ट में ऐड नहीं करने देता स्टैंडर्ड, वो कहता है उसको एक्सपेंस ही करो। ये पहले ही बताया था, तो वही काम, ठीक है, कैपिटलाइज हो गया। उसके बाद एडवर्टाइजिंग ऑफ, वो तो खुद ही उसने कह दिया तंग आके, एडवर्टाइजिंग ऑफ वेबसाइट, क्या करना है इसको, तो इसका मतलब हमारे मतलब की चीज़ तो सिर्फ बस इतनी सी कहानी थी। हाँ जी, पंद्रह नंबर का सवाल है। अब आप खुद सोचो कितने नंबर होंगे इसके भी, क्योंकि बच्चे इस तरह की चीज़ें करते नहीं हैं ना, लिफ्ट नहीं कराते हैं, छोड़ के चले जाते हैं, वो सरप्राइज़। और ये सरप्राइज़ नहीं है, ये तो बड़ा रिकरिंग नेचर का टॉपिक है, पूछता है, ये अभी दिखाता हूँ आपको और सवालों में, ठीक है। अच्छा जी, अब क्या है जी आपका फाइनल थॉट इस पे? सिर्फ इनको पकड़ के कैपिटलाइज कर देंगे, उसके बाद ये तो एडिशन इंटरनली जनरेट वाला, परचेज वाला नहीं, ठीक है ना, ये तो आपने कर दिया। उसके अलावा अमोर्टाइजेशन वगैरह का तो कोई चक्कर, तो फिर ये मुफ्त के नंबर पास होने के लिए जो दिए थे आई कैप ने, ये लेने चाहिए नहीं लेने चाहिए? क्या ख्याल है, क्या लिखोगे यहाँ पे? वेब साइटें ओपनिंग कोई पड़ी थी? इंटरनली जनरेट की परचेज की है? इंटरनली जनरेट की है। एक मिनट, एक मिनट, नंबर टू नहीं लिखवाया आप लोगों ने। अच्छा जी, वर्किंग नंबर थ्री। असल में ना एग्जामिनर को तो बताना है ना कि कैसे ये फिगर बनी, तो चार फिगर्स हैं तो बस प्लस करके यहाँ लिख दें, और तो कोई नहीं अंग्रेजियाँ लिखने का कह रहा कोई। तो दो जमा तीन जमा पाँच जमा ग्यारह, दो जमा तीन जमा पाँच जमा ग्यारह, वो उसको पता है, उसने पर्चे में दी हुई है फिगर्स के ये क्या क्या है, बस जी ट्वेंटी वन, और यहाँ पे रेफर कर दो वर्किंग थ्री, ठीक है। उसके बाद जी परचेज तो है कोई नहीं, और अमोर्टाइजेशन का क्या करें, ओपनिंग कितनी पड़ी थी इसकी अमोर्टाइजेशन? ओपनिंग में तो ये था ही नहीं एसेट, और अब कितनी हुई है? क्यों? क्योंकि इकतीस दिसंबर पे हमने इसको, अच्छा अगर वैसे इकतीस दिसंबर ना भी करता तो लाइफ देना भी ज़रूरी थी, सवाल में ना लाइफ मिसिंग थी, लाइफ रेट नहीं था, ज़रूरत नहीं थी ना उसको। और अगर लाइफ रेट ना होती और साल शुरू होने से पहले कर लेता तो फिर भी मजबूरी थी, हम कुछ कर नहीं सकते थे, खुद से तो नहीं लाइफ अज्यूम कर सकते थे, ठीक है। तो लाइफ बहरहाल इसीलिए नहीं दी हुई थी क्योंकि उसने आखिरी दिन पे इसको कैपिटलाइज करवाया था। तो ये कितना आ गया जी, ट्वेंटी वन जी। Cost model, straight line method और लाइफ कोई नहीं गिवन, ठीक है। स्ट्रेट लाइन मेथड भी फिलहाल कोई नहीं गिवन, चलो नहीं लिखते, ये ऐसे कर देते हैं, नहीं पता जी, अब हमें नहीं पता तो क्या करें। डेप्रिसिएशन मेथड को अमोर्टाइजेशन की नहीं, अमोर्टाइजेशन मेथड बताएँ।
कहीं पे अगर लिखा हुआ मिल जाता है मिसाल के तौर पे कि यूज़ करते हैं स्ट्रेट लाइन मेथड, तो फिर स्ट्रेट लाइन मेथड तो लिख सकते हैं हम, ठीक है ना। अच्छा जी नेक्स्ट। हाँ सर ये पंद्रह नंबर का सवाल जो है ना, अब ये पंद्रह का अब आजकल नहीं आता, ऐसी कोई बात नहीं है कि आजकल मतलब उन्नीस हंड्रेड का सवाल है ये, ये अभी कुछ अरसे पहले का सवाल है। पढ़ो अगली एडजस्टमेंट। भाई अकाउंटिंग है ही बहुत आसान, फिर FAR-2 तो और भी ज़्यादा आसान है, प्रोवाइडेड रोज़ आएँ और वीकेंड पे जितने सवाल किए हों क्लास में एक सीटिंग में बैठ के करते रहें हर वीकेंड पे। थोड़ी हिम्मत चाहिए इसके लिए, फिर आई कैप को कह सकते हैं आप हिम्मत है तो फेल करके दिखाओ। आप दोनों भाई हो यार, जुड़वा भी हो, सुबहान अल्लाह। नाम क्या आपका? हुसैन और हसनैन। हसन हुसैन ही कर लेते तो ज़्यादा अच्छा, ओहो उसका नाम बदल देना था तो आप लोग इकट्ठे होते तो हसन हुसैन है, प्यारा लगता ना हमें। चलो जी माशाअल्लाह। तो फिर ये मतलब फिर अब आप मतलब तकल्लुफ़न आप हर चीज़ जो है एक जैसे नाई के पास जाके स्टाइल एक जैसा, ताकि बंदे कंफ्यूज ही रहें। हम्म चलो माशाअल्लाह यार, अल्लाह आप लोगों की उम्र में बरकत दे, नामों जैसा करे। अच्छा जी कहाँ थे हम? हाँ यहाँ थे, क्लास में थे। तो हुसैन और हसनैन में खो गया मैं, वापस आते हैं। ड्यूरिंग 2018 licensing authority intimated that broadcasting licence of one of, पढ़ो ना आप लोग, मैं क्यों पढ़ रहा हूँ, करें एक मिनट के अंदर, दिमाग में तो कम अज़ कम कर लें एडजस्टमेंट, जल्दी करें, बहुत काम बाकी है अभी। यार मैं इसको एक बजे वाली क्लास समझ रहा हूँ, पिछला सारा सेशन एक बजे थी ना, कितना दस मिनट रह गए हैं ओरिजिनली। ओ my God, पाँच दस मिनट तो आज ऊपर लग ही जाने, जल्दी करो। ड्यूरिंग अठारह अ लाइसेंसिंग अथॉरिटी इंटीमेटेड, आप पढ़े, मैं ज़रा इसकी वर्किंग कर लूँ थोड़ी सी।
भाई हो गया काम, जल्दी पढ़ें जी। कुछ समझ आती है बात की? पढ़ें ज़रा। ड्यूरिंग 2018 को बाद में पढ़ेंगे, पहले ये पढ़ो। ZL had obtained this license for, जिसकी बात हो रही है ऊपर, इनडेफिनेट पीरियड ऑन यकम जनवरी 12 बाय पेइंग 150 million subject to renewal fee of 0.3 million every 5 years. जी मिनिमल है ना, तो जबान भी और तरह से होगी। एवरी 5 इयर्स 0.3, 150 के मुकाबले में 0.3 बहुत चुन्ना सा है, छोटा सा है, ठीक है। इसका मतलब आज खड़े होकर 150 मिलियन पे करने वाले मैं और आप क्या सोच रहे हैं? इंशाअल्लाह जी कराते रहेंगे, तभी तो इनडेफिनेट पीरियड है। इतनी मिनिमम कॉस्ट है कि भाई कौन छोड़ता है 150 मिलियन वाली चीज़ को 0.3 मिलियन के अंदर करवाएंगे इंशाल्लाह। ब्रॉडकास्टिंग उनका काम ही यही है, इश्तिहार चलाना, तो लाइसेंस उनको इतनी मुफ्त के अंदर रिन्यूअल मिल रहा है, वो तो कभी ना छोड़े, ठीक है। अच्छा, अब ये तो मामला था जब यकम जनवरी 12 पे इन्होंने इसको खरीदा था। साल कौन सा चल रहा है? 18। अच्छा, यानी कि 12 गुजरा, 13 गुजरा, 14 गुजरा, 15 गुजरा, 16 गुजरा और 17 आया होगा पिछले साल, और 17 में पिछले साल के पहले दिन ये रिन्यूअल भी हो गया होगा, और अब अगले 5 साल तक इसने चलना था, और हमारा साल आ गया जो है यकम जनवरी 18 वाला साल। इस साल के अंदर कुछ हो गया है, क्या हो गया है? आगे वो कहते हैं up to last year this licence was expected to contribute to ZL's cash inflow for indefinite period. जाहिर है वो कह रहे थे कि जी वो इनडेफिनेट पीरियड तक कैश फ्लोज उसकी वजह से आएंगे, तभी तो हमने कहा था हम भी इसको इनडेफिनेट पीरियड तक इंशाल्लाह रिन्यू करते रहेंगे। ये पिछली कहानी, ठीक है ना। अगली बात, ड्यूरिंग 18, ओहो इधर कुछ गड़बड़ हो रही है। ड्यूरिंग अठारह हुकूमत बदल गई, वक्त बदल गया, जज्बात भी बदल गए। ड्यूरिंग अठारह क्या हुआ? मैं यकम जनवरी अठारह के ऊपर कह सकता हूँ ड्यूरिंग अठारह को, ठीक है ना? Licensing authority intimated that broadcasting license of one of ZL channel will not be further renewed. तो अगली बात, ये तो हो गया हिस्ट्री, <clears throat> ठीक है, ये तो अब भूल जाओ, दूसरी बार भी ऐसे कर लेते हैं, ये तो अब भूल ही जाओ, यानी कि इसके बाद रिन्यूअल नहीं है। अब रह क्या गया मामला, यहाँ पे क्या है? यहाँ पे मामला ये है, इस दिन तक हम क्या समझते थे, इनडेफिनेट होगी लाइफ। इस दिन, इस साल के ड्यूरिंग अठारह का मतलब एस्टीमेट चेंज है बेसिकली, ये स्टार्ट पे ही ले आएंगे, मतलब अठारह के अंदर पता लग गया ना, अठारह के अंदर पता लग गया कि अब ये सिर्फ एक दो तीन चार साल फायदा देगा, ठीक है। जो गुजर गया सो गुजर गया, पिछले तो ऐसे तो छह साल गुजर गए, फिर छह साल के अमोर्टाइजेशन करने बैठ जाओगे? नहीं भाई नहीं, जो गया सो गया, अंदाजा था इंशाल्लाह कराते रहेंगे रिन्यू और फायदा देता रहेगा इंटेंजिबल। पिछले साल तक भी ऐसा कोई हमें पता नहीं था, हमने रिन्यू भी करवा लिया, एक साल और भी गुजर गया और बम गिरा अठारह में कि जी आप ये मजीद रिन्यू नहीं होगा। तो इसका मतलब अब इस दिन खड़े होकर, इस साल में खड़े होकर कितनी लाइफ इसकी बाकी है? चार साल। तो इसका मतलब इसको चार साल पे क्या करना पड़ेगा? अमोर्टाइज करना पड़ेगा, ठीक है जी। तो फिर करें अमोर्टाइज, बाद में अगली लाइन पढ़ना, वो बाद में देखेंगे, ठीक है। तो हमारे पास ऑलरेडी इंटेंजिबल मौजूद है डेढ़ सौ का, कोई एडिशन नहीं, कोई डिस्पोजल नहीं, उसकी अमोर्टाइजेशन एक रुपए की कोई नहीं थी क्योंकि इनडेफिनेट पीरियड के लिए था, लेकिन अब होगी, ठीक है। तेजी से लाइसेंस जी वन फिफ्टी, कोई एडिशन कोई डिस्पोजल नहीं, वन फिफ्टी। ओपनिंग कोई नहीं, अमोर्टाइजेशन कर लेते हैं। वन फिफ्टी डिवाइडेड बाय फाइव नहीं करेंगे, मैं भी यही कह रहा हूं, क्यों? क्योंकि अट्ठारह में पता लग गया रिन्यू नहीं होना, तो अब पांच लाइफ बाकी नहीं है, चार बाकी है, एक तो पहले ही गुजार चुके थे हम, ठीक है। तो divide by four into into शिंटू कुछ नहीं है, पूरा साल जी, क्योंकि एस्टीमेट चेंज जिस साल के जिस दिन मर्जी हो जाए, पूरा साल ही उसको साल के पहले दिन अज्यूम करते हैं ना, पूरा साल अमोर्टाइज करेंगे जी। थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। ऐसे ही मैं पता नहीं क्या क्या सोच रहा था आज, इतने सुस्त लोग हैं ना, पता नहीं मैं फिर ये भी करवा दूंगा आज, वो भी करवा दूंगा, ये भी हो जाएगा आज, वो भी हो जाएगा आज। और एक मिनट रुक जाएं जी अभी।
सर ये 150.3 क्यों बन गया?
पॉइंट थ्री क्यों नहीं लिया? क्योंकि सेवन ए जाके देखना, उसमें हमने क्या किया था, जो मिनिमम कॉस्ट होती है उसे एक्सपेंस किया होता है। ओ हाँ जी, अच्छा जी, अब अगला मसला आ गया। मसले हैं कि ख़त्म ही नहीं हो रहे आज। हाँ, at 31 December the recoverable amount of this license was assessed as 105 million rupees. अगर रिकवरेबल अमाउंट सवाल में दे दे तो ये, ये काफ़ी इंडिकेशन है आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ना। वैसे तो इंडिकेटर्स आपने एफ आर वन में पढ़े थे, इंटरनल एक्सटर्नल स्टैंडर्ड में भी लिखे होते हैं, ठीक है, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंडिकेटर भी काफ़ी है कि सवाल में वो दे दे आपको रिकवरेबल अमाउंट। अगर दे दे तो इम्पेयरमेंट टेस्ट लगा लिया करो, ठीक है। तो इम्पेयरमेंट टेस्टिंग करते हैं जी हम नंबर फाइव वर्किंग में। इम्पेयरमेंट टेस्ट में क्या लिया करते थे जी? बुक वैल्यू और रिकवरेबल अमाउंट का कंपैरिजन, ऐसे ही है। तो बुक वैल्यू है हमारे पास 150 का था, साढ़े सैंतीस की बुक, अ, की अमोर्टाइजेशन अभी अभी आपने पहली बार चार्ज की है ना, इस साल की अमोर्टाइजेशन पहले चार्ज करोगे ना, बोलो मार्फोर भाई बताओ, समझ आई है, पक्की बात है? अच्छा जी,
One twelve point five.
One one two point five, उसके बाद रिकवरेबल अमाउंट, ओ निकालना भी सीखी थी लेकिन भाईजान ने खुद ही बता दी, उसने कहा यार टेंशन ना लो, टेंशन मत हुआ, रिकवरेबल अमाउंट क्या है 105 मिलियन। तो अगर हमारा 105 रिकव मतलब मैक्सिमम औकात 105 रखता है एसेट और हमने किताबों में एक सौ बारह पे उसको रखा हुआ है, तो 7.5 क्या है? इम्पेयरमेंट लॉस, ठीक है। अब इम्पेयरमेंट लॉस की एंट्री होती है impairment loss debit, accumulated impairment loss credit. मैंने कहा था ऑप्शन क्या है, अलग से एक सेक्शन बनाओ, लेकिन वो पहले ही मैंने आपको बता दिया था टाइम ज़ाया होता है। आसान तरीका क्या है, स्लैश इम्पेयरमेंट लिख लें, ठीक है, और यहाँ पे मैंने जगह छोड़ी हुई थी पर्पसफुली, ठीक है, एंट्री बनी impairment loss debit, accumulated impairment loss, इधर ही हो गया क्रेडिट, ठीक है। जो बताओ भाई 45 और 10 आ गया ना, 105 पे आ गया ना औकात पे।
Forty five.
स्ट्रेट लाइन लाइफ कितनी थी, 400। बड़े आए सर आप, ढेर सारे सवाल हमें, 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 हमें ढेर सारे सवाल करवाएँगे आप। आपने ये सोच भी कैसे लिया? How dare you sir, मेरी भी गलती है, मुझे माफ़ कर दो, मैं होमवर्क वाले सवाल ज़रा दिखा दूँ आपको, आपको थोड़ा अंदाज़ा तो हो। तो अच्छा जी, अब आप तो समझ रहे थे ना, बड़ी पुरानी बात थी, एस आई थर्टी टू आया तो नई बात भी देख लेते हैं।
वैसे तो एक सवाल और भी आ गया, देखो आगे छोड़ें इसको, ये देखें जी, बड़ा ही रीसेंट है, यू फोन वाली, इससे सस्ती तो खामोशी, तो इससे ज़्यादा करीब और क्या लाएं अब हम। आया मैं नाल ही खलोता है सवाल थे, इस सवाल को पढ़ें ज़रा। अल्लाह, कहाँ जाएं हम, कहाँ जाएं, दीवारों में टकरे मारें। डिस्कस, क्या डिस्कस करना है? ऑन यकम जुलाई इक्कीस S L acquired a license against cash consideration, S L incurred cost of three million for refundable blah blah, the license valid for renewable for, सारा कुछ आपने पढ़ा हुआ है। इंशाअल्लाह आप देखेंगे एक चीज़ भी यहाँ से नहीं निकलेगी जो ना पढ़ी हो। उसके बाद ऑन यकम जुलाई इक्कीस S L decide develop a website for advertisement purpose, ये सबसे अहम लाइन होगी, इसको ना भूलना और सारे खर्चों से धोखा ना खाना, और ये सारा कुछ ही एक्सपेंस होगा। इंशाल्लाह आप डिस्कस कर लोगे। आठ नंबर है, ध्यान से करना है, कम अज़ कम इनिशियल मेजरमेंट, इनिशियल रिकग्निशन, फिर जब हो जाए, जब कॉस्ट ऐड करनी है, फिर सब्सिक्वेंटली अमोर्टाइज करें, इम्पेयरमेंट वाला, इस तरह की बातें किया करें आप। मैंने तो डिस्कस करना ही है इंशाल्लाह। उसके अलावा भी कोई चलें काफ़ी है, ये वाला सवाल कर लीजिएगा, ये दोबारा कर लीजिएगा, वेबसाइट कॉस्ट को अच्छे तरीके से देख लीजिएगा, स्टैंडर्ड जो नहीं लाए घर पे पड़े हैं वो जाके हाईलाइट कर लीजिएगा, बी कॉन्फिडेंट। एक और सब वैसे ज़रा नज़र डलवा दूं, वैसे ज़रा नज़र डलवा दूं प्लीज़, एक मिनट, आप लोग बेशक किताबें बंद कर लें, वैसे ज़रा नज़र डलवा दूं आपको। आ, ये सोलवा देख रहे हैं, आ, ये मैंने पिछले वाला खुला हुआ लगता है, नहीं ये भी होमवर्क है, कंप्यूट कॉस्ट, ये दोनों ही दोनों ही होमवर्क है जी। चलें ये भी होमवर्क है जी, होमवर्क वाला क्वेश्चन भी डिस्कस हो जाएगा, जानता किधरे नहीं, आपको दे देने का मतलब ये फंस गया हूँ अब मैं। तो अजवा लिमिटेड में ये देख लें, इसके अंदर कंप्यूट कह रहा है कॉस्ट कर लें, और ये देखें फिर वही कहानी चल रही है इंटरनली जनरेटेड वेबसाइट की, और ये दो हज़ार इक्कीस में आया हुआ है। तो प्लीज़ थोड़ा सा सीरियस लें चीज़ों को, ठीक है। और देखें नंबर भी देता है क्या, मुफ्त मुफ्त में नंबर यहाँ सवाल लिखे हुए हैं, और भी देख लीजिएगा जी, इंशाल्लाह मिल जाएगा आपको कोई इक्का दुक्का, ठीक है। तो बहरहाल मैंने आपको दो दो सवाल होमवर्क में कर दिए, आप अपग्रेड हो गए हैं। अजवा ये है एटीन, सफ़ियर और सिक्सटीन अजवा। अल्लाह हाफिज़, होमवर्क है।